यूपीएससी की अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग को पता ही होगा, तीन चरण होते हैं। पहला है प्रारंभिक परीक्षा, दूसरा है मुख्य परीक्षा और तीसरा है साक्षरता यानी व्यक्तित्व का परीक्षण। तो साथ ही साथ आज देखेंगे मुख्य परीक्षा के सिलेबस। इसमें फर्स्ट में जो कि प्रश्न पत्र का, इसमें संविधान की आठवीं अनुसूची की सम्मिलित जो भी आप भाषा चुने होते हैं, कोई सा भी एक भाषा जो कि भारतीय, यहाँ से तीन सौ अंक के मतलब प्रश्न रहेंगे। साथ ही साथ प्रश्न खाक यहाँ से देखेंगे पत्र, ये भी जिनके लिए प्रश्न पत्र को आधार बनाया जाएगा। और इसके बाद है प्रश्न पत्र एक, निबंध से ढाई सौ अंक के, और प्रश्न पत्र दो समान अध्ययन फर्स्ट जो कि ढाई सौ अंक के, इसमें अलग अलग जैसे भारतीय विरासत एवं संस्कृति, विश्व का इतिहास एवं भूगोल और समाज। साथ ही साथ इसके बाद है प्रश्न पत्र थर्ड जो कि समान अध्ययन दूसरा, इसमें ढाई सौ अंक के पूछे जाते हैं। शासन व्यवस्था, संविधान, शासन प्रणाली क्या है, सामाजिक न्याय एवं अंतर्राष्ट्रीय संबंध। इसके बाद है प्रश्न पत्र चौथा, इसमें समान अध्ययन थर्ड, प्रौद्योगिकी, आर्थिक विकास, जैव विविधता, पर्यावरण एवं सुरक्षा, उसके अपवादन की प्रबंधन क्या है, यहाँ से भी ढाई सौ अंक के पूछे जाते हैं। और इसके बाद है प्रश्न पत्र पांचवा, क्योंकि सामान्य अध्ययन चौथा है, नीति शास्त्र, सत्यनिष्ठा और अभिरुचि, यहाँ से ढाई सौ अंक के लिए जाते हैं, को लिखना होता है। इसके बाद है प्रश्न पत्र छठवां, जो कि वैकल्पिक विषय प्रश्न पत्र एक के आप लोग जो भी चुने होते हैं, इसमें दो सौ अंक के मतलब ढाई सौ अंक इसमें भी पूछे जाते हैं। और लास्ट है प्रश्न पत्र सातवां, इसमें वैकल्पिक विषय प्रश्न पत्र दो, क्योंकि इसमें भी ढाई सौ अंक के पूछे जाते हैं। टोटल लिखित में सत्रह सौ पचास अंक के लिए जाते हैं। और व्यक्तित्व परीक्षण इसमें दो सौ पचहत्तर अंक के मतलब व्यक्तित्व का टेस्ट लिया जाता है। कुल मिलाकर दो हज़ार पच्चीस अंक का रहता है। और जिस आधार पर आप लोग चयन करते हैं विषय को, उसी आधार पर तैयारी कीजिए। और इसके बाद देखेंगे अपन लोग इसके पूरी डिटेल सिलेबस की क्या-क्या पूछे जाते हैं, इसके अंतर्गत कौन-कौन से मतलब सब्जेक्ट आते हैं। जैसे भाषा में देखेंगे आप जो भी भाषा अगर चुने रहेंगे उसी के आधार पे आप लोग मतलब पढ़िएगा।